हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel smart accounting RSNR पे। तो दोस्तों आज की वीडियो स्पेशल उन लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है भी जो लोग केवल टैली जैसे सॉफ्टवेयर सीखने कोई अकाउंट्स का कोर्स समझते हैं या फिर उनके माइंड में ये बात रहती है भी हमें टैली जैसे सॉफ्टवेयर सीखने के जस्ट बाद अकाउंट्स की जॉब मिल जाएगी। तो दोस्तों अगर इस टाइप का कन्फ्यूज़न अगर आपके माइंड में है तो अगर इस वीडियो को आप एंड तक कंप्लीट देख लेते हो तो ये कन्फ्यूज़न आपका 100% दूर होने वाला है। क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आप टैली सॉफ्टवेयर सीख रहे हो किसी भी इंस्टीट्यूट पे तो आपको टैली को किस तरीके से सीखना चाहिए और टैली के साथ आपको और क्या कुछ सीखने की ज़रूरत है ताकि आपको आगे जाके प्रॉब्लम फेस करने को ना पड़े। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमारे चैनल के एक ऐसे व्यूवर्स की जिनके पास टैली जैसे सॉफ्टवेयर सीखने का 6 मंथ का एक्सपीरियंस था, उनके पास 6 मंथ का सर्टिफिकेट भी था, टैली जैसे सॉफ्टवेयर की अच्छी जानकारी भी थी, हर एक फीचर्स की जानकारी थी कि कौन सा फीचर्स यस करने से क्या होता है, कौन से फीचर्स को नो करने से क्या होता है, कौन सा फीचर्स हमें कहाँ मिलेगा, यानी कि टैली से संबंधित जितने भी उनकी जो मतलब फीचर्स होते हैं हमारे टैली सॉफ्टवेयर में, सारे सॉफ्टवेयर की उनकी अच्छी जानकारी थी। लेकिन जब वो किसी कंपनी में इंटरव्यू देने के लिए गए तो इंटरव्यू उन्हें को सिर्फ 2 सवाल ही उनसे पूछे गए और उनकी जो 6 महीने की जो मेहनत थी टैली सॉफ्टवेयर सीखने की, टाइम भी उनका लगा, पैसा भी लगा, मेहनत भी उनकी करी, तो वो केवल 1 मिनट में सारी बेकार होगी। तो दोस्तों क्वेश्चन कोई ज़्यादा हार्ड नहीं था, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था, लेकिन वो मतलब एज ए अकाउंट्स कोर्स करने के अभाव में वो जॉब से छूट गए। तो दोस्तों क्वेश्चन क्या था हम आपको बताते हैं। ये 2 वाउचर थे, ये 2 वाउचर उनको दिए गए। वाउचर हो सकता है इस वीडियो में आपको थोड़ा सा क्लियर नहीं दिखे, लेकिन जब हम इसके डेस्कटॉप पर एंट्री करेंगे तो ये दोनों वाउचर की आपको मैं PDF दिखाऊंगा। तो वैसे आपको मैं बता देता हूँ, एक वाउचर ऐसा है दोस्तों जो सेल इनवॉइस का वाउचर है, कस्टमर को सामान बेचा गया उसके अगेंस्ट में ये सेल इनवॉइस तैयार किया गया। और सेकंड, कस्टमर ने कुछ गुड्स हमें रिटर्न कर दिए और उसके अगेंस्ट में ये सेल रिटर्न का यानी कि क्रेडिट नोट कस्टमर को इशू कर दिया। तो इंटरव्यूअर ने जो सवाल पूछा था कंपनी में, तो उनका सवाल ये था भी आप हमें इन दोनों वाउचर्स की जर्नल एंट्री करके बताओ। टैली सॉफ्टवेयर में एंट्री करने के लिए नहीं बोला गया, केवल हमें मैनुअली जर्नल एंट्री करके बताओ। और दूसरा क्वेश्चन ये था भी जब हमने कस्टमर को ये जो सेल रिटर्न का हमने वाउचर इशू किया है, ये वाउचर इशू करने के बाद में हमारी बुक्स ऑफ अकाउंट्स पर क्या फ़र्क पड़ेगा और टैक्सेशन पर क्या फ़र्क पड़ने वाला है। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों। अगर जो स्टूडेंट अकाउंट्स को प्रैक्टिकल तरीके से सीख रहे हैं तो वो इसका जवाब 1 मिनट में ही दे देगा। अगर कोई सॉफ्टवेयर मतलब कोई दोस्त केवल टैली सॉफ्टवेयर पे ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं और इस टाइप की एंट्रियों पे ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहे हैं भी हमारी जर्नल एंट्री क्या होती है, एंट्री डिलीट करने से या एंट्री करने से हमारी बुक्स ऑफ अकाउंट्स पे क्या फ़र्क पड़ता है, तो उनके साथ भी हो सकता है आगे ऐसा ही हो। क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में हम आपको वो सारी बातें बताएंगे भी उनको क्या पूछा गया था और इनका वास्तव में जवाब क्या होना चाहिए था जो जर्नल एंट्री पूछी गई थी और एंट्री करने के बाद में बुक्स ऑफ अकाउंट्स पे क्या फ़र्क पड़ेगा वो भी आज हम इसको आपको जब डेस्कटॉप पर हम चलेंगे तो इसकी एंट्री आपको लाइव करके दिखाने वाले हैं। तो इसलिए दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है भी वीडियो को आप पूरा देखना और वीडियो पूरा देखने के बाद ही आप हमें कमेंट करके बताना भी क्या आप टैली सॉफ्टवेयर सीख रहे हो या आपने टैली जैसे सॉफ्टवेयर को कंप्लीट कर लिया है। तो ये इस टाइप का क्वेश्चन अगर आपसे आज के प्रेजेंट टाइम में अगर पूछा जाए तो क्या आपके पास ये इसका जवाब है या नहीं है। अगर जवाब है तो भी आप हमें कमेंट जरूर करना। अगर आपको यूँ लगता है भी आपने इस वीडियो से कुछ नया सीखा है तो भी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों वीडियो को आप लाइक कर देना और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना। दोस्तों शेयर करने के लिए आपको मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि हो सकता है आपके कोई दोस्त, आपके कोई भाई बंधु या आपके कोई रिश्तेदार कहीं से भी अगर कोई टैली जैसे मतलब अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर का कोई कोर्स कर रहे हैं तो उनके नॉलेज में ये बात जरूर आए भी हमें टैली सॉफ्टवेयर को किस तरीके से सीखना चाहिए और टैली सॉफ्टवेयर के साथ साथ हमें और क्या सीखना चाहिए, जैसा कि हमें जो हमारे इस चैनल के व्यूवर्स के साथ जो हुआ था वो उनके साथ आगे जाके ना हो। तो दोस्तों वीडियो को कंप्लीट देखना। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो जरूर लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर देना। तो दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त मोहन सुतार और स्वागत आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। तो स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो।
तो दोस्तों ये दोनों वाउचर अब आपके पास स्क्रीन पे है। एक था वाउचर हमारा ये टैक्स इनवॉइस का, यानी कि जब हमने कस्टमर को प्रोडक्ट सेल किए थे उसके अगेंस्ट में हमने ये सेल इनवॉइस तैयार कर दिया। और एक सेकंड जो हमारे पास था क्रेडिट नोट, यानी कि सेल रिटर्न का, जब कस्टमर ने हमारे को कुछ प्रोडक्ट वापस कर दिए तो उसके अगेंस्ट में हमने कस्टमर को क्रेडिट नोट बना के दे दिया और कस्टमर का ये क्रेडिट नोट इशू कर दिया गया। तो उनसे जो बात करी गई थी इंटरव्यू में वो यही था भी आपने इन दोनों वाउचर की जर्नल एंट्री बतानी है। तो दोस्तों ये टैली सॉफ्टवेयर में एंट्री ऑलरेडी करी हुई है, आपको मैं दिखा देता हूँ। ये टैली सॉफ्टवेयर में एंट्री करी हुई है। टैली सॉफ्टवेयर में करने में कोई प्रॉब्लम थी, एक सेकंड में हो जाएगी। आपको सबको पता है जब रूटीन में कोई सॉफ्टवेयर को सीखते हैं टैली जैसे कि, तो वहाँ पर सेल की एंट्री ये सबसे बेसिक बातें हैं। तो कंप्यूटर में तो कोई भी एंट्री कर सकता है, लेकिन मेन बात ये थी भी उनका ये मकसद था भी हमें इस स्टूडेंट्स को अकाउंट्स का प्रैक्टिकल ज्ञान कितना है। टैली सॉफ्टवेयर का ज्ञान होना एक अलग बात है और टैली सॉफ्टवेयर के साथ साथ अकाउंट्स का बेसिक और प्रैक्टिकल ज्ञान होना एक अलग बात है। दोनों बातों में बहुत डिफरेंस है दोस्तों। इस वीडियो को आप थोड़ा सा समझने की कोशिश करना, थोड़ा सा इस वीडियो को अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको दोनों बातें समझ में आ जाएगी भी आपको टैली सीखने में बेनिफिट है या आपको अकाउंट्स प्लस टैली सॉफ्टवेयर सीखने में आपको ज़्यादा बेनिफिट है। तो आपने जब भी किसी इंस्टीट्यूट पे देखा हो तो आपने इसी तरीके से आप भी एंट्री करते होगे। सेल का लेजर हम क्रिएट कर लेते हैं, प्रोडक्ट है, उसकी क्वांटिटी है, रेट वगैरह हम डाल देते हैं, उसके बाद में इसका टैक्स है, CGST SGST वगैरह सब कुछ हम कर देते हैं और वाउचर को सेल कर देते हैं। और उसके बाद जैसे हमने इस वाउचर को सेव कर दिया तो आप देख रहे हो वाउचर तो सेव हो गया, लेकिन अब इसके पीछे लॉजिक आ गया है, क्या फर्क पड़ा हमारी बुक्स ऑफ अकाउंट्स पे।
क्या बढ़ोतरी हुई है, क्या घटा है, क्या क्रेडिट हुआ, क्या डेबिट हुआ, यहाँ पर टैली सॉफ्टवेयर ने बोल के हमें कुछ भी नहीं बताया। तो ये सबसे बड़ी कमी होती है अगर आपने टैली सॉफ्टवेयर को प्रैक्टिकल तरीके से अगर नहीं सीखा है, यानी प्रैक्टिकल तरीके का मतलब आपने बिजनेस के रियल वाउचर के साथ अगर सॉफ्टवेयर में प्रैक्टिस नहीं करी है तो आपको ये आगे जाके दिक्कतें आती है। क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि जब भी आप किसी कंपनी में इंटरव्यू देने जाओगे तो वहाँ से आपको कुछ खाली टैली सॉफ्टवेयर से रिगार्डिंग ही आपसे सारे क्वेश्चन पूछे जाएँ। और हो सकता है मान लीजिए आपने आज यहाँ किसी इंस्टीट्यूट से टैली सॉफ्टवेयर को सीख लिया और आपकी कहीं जहाँ पे जॉब लगी है वहाँ पे टैली सॉफ्टवेयर नहीं है, वहाँ पर कोई दूसरा अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर लगा हुआ है, तो फिर आपको प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि आपने केवल टैली सॉफ्टवेयर का नॉलेज है, दूसरे अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर का नॉलेज नहीं है, तो वहाँ पर भी आपको दिक्कत आएगी। अब मान लीजिए आपने 6 महीने का कोर्स कर लिया, पैसे भी आपके लग गए, टाइम भी आपने वेस्टेज कर लिया, मेहनत भी आपने करी है, लेकिन आपकी वो मेहनत वैसे भी बेकार होगी अगर आपको जिस कंपनी में आप जॉब के लिए जा रहे हो वहाँ पर अदर अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर लगा हुआ है। तो दोस्तों इसलिए मैं काफ़ी सारे वीडियो में पहले भी रिक्वेस्ट आपसे कर चुका हूँ कि आपको प्रैक्टिकल तौर से अकाउंट्स का मतलब अच्छी तरीके से नॉलेज होना चाहिए। तो दोस्तों हम बात करते हैं इन दोनों वाउचर्स की जर्नल एंट्री। दोस्तों सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए भी जर्नल एंट्री का मतलब क्या होता है, किसको बोला जा रहा है जर्नल एंट्री। जर्नल एंट्री का मतलब ये नहीं है कि काफ़ी सारे स्टूडेंट ये समझते हैं भी अकाउंटिंग वाउचर पे हम जाएंगे और F7 करके हम जर्नल एंट्री कर देंगे। तो दोस्तों ये जर्नल एंट्री नहीं, ये एक जर्नल वाउचर है, जबकि जर्नल एंट्री करने के लिए बोला जा रहा है। तो इसीलिए आपको मैं कह रहा हूँ इस वीडियो को थोड़ा सा आप केयरफुली देखना, सारी कहानी आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगी। और आपके माइंड में भी उम्मीद करता हूँ भी थोड़ा बहुत जरूर ये जो कन्फ्यूजन था भी टैली सॉफ्टवेयर सीखने से ही अकाउंट की जॉब मिलती है, तो वो भी कन्फ्यूजन आज आपका दूर होने वाला है। तो दोस्तों वीडियो को आप शेयर जरूर कर देना, ये आपके मेरे से एक पर्सनली रिक्वेस्ट है, ताकि आप जैसे भाई के किसी और के पैसे, टाइम और इस तरीके का जो मतलब मसला है वो और किसी के साथ ना हो। तो हम चलते हैं, पहले एंट्री करेंगे इस सेल वाउचर की। तो दोस्तों जनरल एंट्री का मतलब भी आपके पास जो वाउचर है, जो आपके पास कागज है, उस कागज में से किसको डेबिट करना है और किसको क्रेडिट करना है। तो गोल्डन रूल्स आपको सबसे पहले पता होना चाहिए टैली सॉफ्टवेयर सीखने से पहले। तो यानी कि हमने कस्टमर को सेल किया है, तो आपको मैं वो प्रैक्टिकली एंट्री करके बता रहा हूँ भी जो उनको कर देनी चाहिए थी लेकिन वो नहीं कर पाए। क्यों नहीं कर पाए? क्योंकि उनके पास केवल टैली सीखने का ही एक्सपीरियंस था, अकाउंट्स का एक्सपीरियंस उनके पास नहीं था। अगर अकाउंट का एक्सपीरियंस होता तो ये जर्नल एंट्री वो आराम से कर देते। तो अब आपको मैं बताता हूँ जर्नल एंट्री का मतलब क्या होता है। तो ये वाउचर हमारे पास टैक्स इनवॉइस का, और उसके बाद में राजकुमार को हमने सेल किया। तो सबसे पहले हम डेट लगाएंगे, जैसे कि 25 सितंबर 2021 की वाउचर की डेट है, तो हम यहाँ पे 25 सितंबर हम लगेंगे, 25/09/2021। और पर्टिकुलर्स का मतलब हमने इस वाउचर में डेबिट किसको किया हुआ है, जो हमारा कस्टमर है जिसको हमने उधार सेल किया है उसको हम डेबिट करते हैं। तो एंट्री क्या बनेगी, ये राजकुमार का अकाउंट है जो डेबिट होगा, राजकुमार अकाउंट डेबिट। कितने रुपए से डेबिट होगा, जो इस वाउचर की नेट वैल्यू है 19,824 रुपये।
19,824 रुपये। उसके बाद क्रेडिट हमको किसको करना होगा, सेल को। तो सेल हमारी जैसे कि कंप्यूटर पार्ट्स GST 18% की सेल है। अब सेल कौन सी अमाउंट से हमें क्रेडिट करना पड़ेगा यहाँ पर, जो इसकी टैक्सेबल वैल्यू है। टैक्सेबल वैल्यू यानी कि टैक्स लगने से पहले की जो अमाउंट है 16,800 रुपये। तो 16,800 रुपये से हम क्रेडिट करेंगे और उसके बाद में टू CGST tax, तो CGST tax की वैल्यू 1512 रुपये और टू SGST tax की ये भी 1512 रुपये। तो यानी कि ये एंट्री करने के बाद में आपके जो डेबिट साइड और क्रेडिट साइड है उन दोनों का टोटल आपका इक्वल आना चाहिए। ये थी इस सेल वाउचर की जर्नल एंट्री। और अब हम बात करते हैं इस क्रेडिट नोट की। तो क्रेडिट नोट में क्या हो गया, हमें कस्टमर को क्रेडिट करना पड़ेगा जिसको पहले हमने डेबिट किया था। और कस्टमर को अगर हमें डेबिट करना है तो किसी न किसी को क्रेडिट भी करना पड़ेगा। तो क्रेडिट हम किसको करेंगे, सेल रिटर्न को। तो इसकी एंट्री क्या बनेगी, तो इसकी डेट 27/9/2021 और उसके बाद में जिस सेल को हमने क्रेडिट किया था ना यहाँ पे, उसी सेल को हम वापस यहाँ पर डेबिट भी करेंगे। Computer part GST 18% sale return, sale return का हमें डेबिट करना पड़ेगा कौन सी अमाउंट से, टैक्सेबल अमाउंट से, यानी कि 4,240 रुपये से। और उसके बाद में डेबिट हमारा CGST tax भी रहेगा क्योंकि ये टैक्स हमारा रिवर्स हो रहा है, तो CGST tax reverse, तो ये हमारा 381 रुपये और 60 पैसे। इसी तरीके से हमारा जो SGST का लेजर है वो भी 381 रुपये 60 पैसे से डेबिट होएगा। और अब हम क्रेडिट करेंगे कस्टमर को, तो टू राजकुमार का, तो राजकुमार का जो क्रेडिट करेंगे जो इसकी वाउचर की नेट वैल्यू है 5,003 रुपये और 20 पैसे। तो अब यहाँ पे देख रहे हो इस सेल रिटर्न की जो एंट्री थी डेबिट क्रेडिट नोट की, तो इसका भी दोनों साइड का जो टोटल है वो आपका इक्वल आ रहा है। तो दोस्तों कहने का मतलब ये हो गया भी आपको वाउचर को देख के उसमें से डेबिट और क्रेडिट अच्छी तरीके से पता होना चाहिए भी किसको हमें क्रेडिट करना है किसको हमें डेबिट करना है। तो ये तो थी जर्नल एंट्री की बात। अब जो सेकंड क्वेश्चन ये था भी हमारी सेल रिटर्न की एंट्री करने के बाद में हमारी बुक्स ऑफ अकाउंट्स पर क्या फर्क पड़ेगा, यानी कि ये एंट्री करने के बाद में। तो दोस्तों अगर हम पॉइंट टू पॉइंट बात करें तो पहला पॉइंट ये रहेगा भी हमारा स्टॉक है जो इंक्रीज हो जाएगा। इंक्रीज का मतलब जैसा कि हमने इस सेल वाउचर में ये प्रोडक्ट हमने सेल किए, जैसे कि माउस विद वायर है या कीबोर्ड विद वायर है, तो जब हमने सेल किए थे तो हमारे शॉप से यानी कि हमारी कंपनी से ये स्टॉक आउटपुट था, यानी कि स्टॉक गया था। और उसके बाद में जब हमारे पास प्रोडक्ट वापस दे दिया कस्टमर ने, तो इसका मतलब ये स्टॉक हमारे पास वापस आ गया, तो वापस आ गया तो इसका मतलब स्टॉक है जो हमारी कंपनी के अंदर बढ़ गया, तो स्टॉक इंक्रीज होएगा। पॉइंट नंबर 2 की बात करें तो जो हमारी लेनदारी थी मार्केट की, यानी कि जिससे हमें पैसे लेने थे, जो पैसे जितने लेने थे वो अब पैसे हमें कम मिलेंगे। कम मिलने का मतलब जैसा कि कस्टमर को हमने पहले 19,824 रुपये लेने थे, लेकिन कस्टमर ने हमें 5,003 रुपये का टोटल सामान है जो वापस कर दिया, तो इसका मतलब हमारी जो पहले 19,824 रुपये जो लेने थे, अब उस 19,824 में से हम 5,003 रुपये और कम हो गए। तो अगर इसमें से हम माइनस करें, 19,824 में से 5,003 को अगर हम माइनस करेंगे तो इसका मतलब जो हमारी मार्केट से जो अब लेनदारी रहेगी वो 24,820 रुपये की ही रहेगी। हमें सेल वाउचर की जो इनवॉइस की वैल्यू थी, अब वो इनवॉइस की वैल्यू हमें नहीं लेनी, क्योंकि कुछ प्रोडक्ट हमारे पास वापस आ गए। तो जो कहने का मतलब ये हो गया, जो हमारी मार्केट की जो हमारी लेनदारी थी वो अब और ज़्यादा कम हो जाएगी। पॉइंट नंबर 3 की बात हम करें तो जो हमारी सेल है वो सेल भी हमारी डिक्रीज होएगी। डिक्रीज का मतलब जैसा कि आप देख रहे हो, मैंने जो टोटल सेल जो किया था वो 16,800 रुपये का किया था, लेकिन हमारे पास 4,240 रुपये का सेल वापस आ गया, बेचा हुआ माल वापस आ गया, तो जाहिर सी बात हमारी सेल भी कम हुई है। तो इसका मतलब तीसरा इफेक्ट जो हमारी बुक्स पे पड़ेगा वो सेल डिक्रीज का पड़ेगा, यानी कि सेल हमारी कम होएगी। तो उसके बाद में था टैक्सेशन पे क्या फ़र्क पड़ेगा। तो टैक्सेशन का मतलब जैसा कि आपका जीएसटी का टैक्स है, आपकी GSTR 1 है, उस पर क्या फ़र्क पड़ेगा। तो दोस्तों टैक्सेशन की पहले अगर हम बात करें तो जो हमारी टैक्स की जो लाइबिलिटी अगर बनती है तो वो टैक्स की लाइबिलिटी भी हमारी डिक्रीज हुई है। डिक्रीज का मतलब जहाँ पर हमें टैक्स, जैसे कि आप पे देख रहे हो, अगर 1512 रुपये पहले हमें हमारा लाइबिलिटी बनती थी, उसके अंदर 381 रुपये का टैक्स हमारा रिवर्स हो गया, तो अब टैक्स हमें कम जमा कराना पड़ेगा। कम का मतलब भी 1512 रुपये हमारा आउटपुट था, उसमें से 381 रुपये टैक्स हमारे पास वापस आ गया जब हमने गुड्स वापस लिया। तो अब हमारा जो टैक्स की लाइबिलिटी बनेगी वो एक साइड की वो 1130 रुपये और 40 पैसे बनेगी। अगर हमारी टोटल सेल ही रहती तो ये 1512 रुपये की टैक्स की लाइबिलिटी हमारी बन रही है। तो इसका मतलब ये जो टैक्स की लाइबिलिटी हमारी CGST और SGST tax की वो हमारी कम हुई है। अगर हम बात करें सेकंड ऑप्शन की जीएसटी रिटर्न पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, तो दोस्तों जीएसटी के रिटर्न पे इफेक्ट क्या पड़ेगा, जो हमारी GSTR 1 की जो रिपोर्ट है उसके अंदर हमारा क्रेडिट नोट वाउचर के अंदर एक वाउचर की काउंटिंग होएगी। अब काउंटिंग का मतलब कैसे होएगी वो आपको मैं बताता हूँ टेली सॉफ्टवेयर पे।
तो सबसे पहले हम स्टॉक इंक्रीज देख लेते हैं। तो स्टॉक समरी पे जाएंगे तो आप देख रहे हो हमारे पास जैसे कि ये माउस विद वायर हम ले लेते हैं। तो अभी आप देख रहे हो हमने टोटल 175 पीस हमने परचेज़ किए थे, उसमें 12 पीस हमने इस सेल में कर दिए। तो टोटल हमारे पास यहाँ तक आप देख रहे हो भी 163 यानी कि 163 पीस हमारे पास बच रहे हैं। तो इसमें हमारे पास 2 पीस वापस रिटर्न में आ गए, तो हमारे पास जो स्टॉक है वो बढ़ गया वापस, यानी कि 165 पीस हो गए। तो ये तो था हमारे पास स्टॉक इंक्रीज हो गया। अब लेनदारी कम हुई तो वो हमें बैलेंस शीट पर जाके देखते हैं। Alt F1 करेंगे तो सैंडी डेप्टर में आप देखोगे जाके, तो सैंडी डेप्टर की अगर हम बात करें तो हमें कस्टमर को 19,824 रुपये का ये जो सामान सेल किया था उसमें से 5,003 रुपये का कस्टमर ने वापस कर दिया। तो अब हमारी इस कस्टमर से जो लायबिलिटी है, हमारी जो लेनदारी रहेगी वो 14,820 रुपये की रहेगी। तो यानी कि लेनदारी कम होगी। तीसरा पॉइंट था हमारी सेल कम होएगी, तो सेल कम हमें प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में दिखेगी। तो आप यहाँ पर भी सेल भी देख सकते हो, हमारी जो सेल एक्चुअल में थी वो 16,800 रुपये की थी और इसमें से 4,240 रुपये का सामान वापस आ गया, तो हमारी सेल रहेगी 12,560 रुपये की, यानी कि 16,000 वाली सेल अब 12,560 रुपये की रहेगी। तो सेल भी हमारी कम हुई है। तो ये तो था हमारा अकाउंट से संबंधित। उसके बाद में अगर टैक्स की हम बात करें तो आप टैक्स में ड्यूटीज एंड टैक्सेस में जाएंगे तो आप टैक्स में देखोगे तो जो हमारे पास टैक्स की जो आउटपुट पहले बन रहा था, तो ये तो टैक्स का था हमारे पास 3541 रुपये 95 पैसे, ये हमारा जो परचेज हमने किया था उस पर टैक्स हमें इनपुट मिला है। और ये हमारा 1512 रुपये सेल के ऊपर जो हमने कस्टमर से टैक्स लिया है, जो कि इस इनवॉइस के अंदर लगा हुआ है 1512 रुपये ये वाला। तो इसके हिसाब से अगर हम देखें तो हमारी जो टैक्स का जो इनपुट एक्सेस आ रहा है वो 2029 रुपये और 95 पैसे आ रहा है। अगर हम इसकी बात और करें तो ये 381 रुपये अब और ऐड हो गया है इसके अंदर, यानी कि 2029 रुपये और प्लस 381 रुपये। तो यानी कि अब ये हमारा अमाउंट ऑलरेडी गवर्नमेंट के पास एक्सेस और हो गया, रिवर्स हो गया टैक्स। तो ये हमारा जो टैक्स से संबंधित है वो टैक्स की जो हमारी लाइबिलिटी है वो कम हो जाएगी। और तीसरी GSTR-1 का क्रेडिट नोट के बारे में, तो इसके लिए हम डिस्प्ले पर जाएंगे, GST reports पर हम जाएंगे और GSTR-1 को ओपन करेंगे। तो आप देख रहे हो ये हमारा जो सेल रिटर्न का था 4,240 रुपये वाला, ये हमारा एक क्रेडिट नोट वाउचर में ऐड हो जाएगा। और ये हमारा जो सेल था जो हमने रजिस्टर्ड पर्सन को सेल किया था, यानी कि B2B की सेल थी, और इसके अंदर ये हमारा क्रेडिट नोट हमने इशू कर दिया कस्टमर को जो कि रजिस्टर्ड पार्टी है, तो उसका हमें एक इस वाउचर काउंट में एक वाउचर और हो जाएगा। तो टोटल हमारे दो वाउचर है जो काउंट होएंगे, एक सेल का और एक सेल रिटर्न का। तो इस तरीके से दोस्तों ये हमारा टैक्सेशन पे और अकाउंट्स के ऊपर जो इफेक्ट पड़ना था इस टाइप का ये इफेक्ट पड़ेगा। तो दोस्तों ये जो सारी जानकारी है ना आपको, तो ये प्रैक्टिकल अकाउंटिंग से ही आपको सीखने को मिलेगी, न कि केवल टैली सॉफ्टवेयर सीखने से। ये आपको सब कुछ रियल बिजनेस से ही प्रैक्टिस करनी पड़ेगी।
तो दोस्तों कैसे लगी आज की आपको ये वीडियो? अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो, अगर आपको भी लगता है भी ये वीडियो देखने के बाद हमें टैली सॉफ्टवेयर को किस तरीके से सीखना चाहिए, या टैली सॉफ्टवेयर को मतलब जस्ट सीखने के बाद आपको यूँ लग रहा है भी हमें टैली सॉफ्टवेयर सीखने के बाद हमें जॉब जल्दी से नहीं मिल पाएगी, हमें प्रैक्टिकल तरीके से अगर इस अकाउंट्स को कोर्स को करना पड़ेगा और उसके बाद में हमें इसके ऊपर टैली जैसे अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर पर या अदर अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर पर इसकी प्रैक्टिस भी करनी पड़ेगी, वो भी बिजनेस के रियल वाउचर के साथ। तो दोस्तों क्या आपको यूँ लगता है भी ये जो क्वेश्चन था, ये क्वेश्चन आपको ऑलरेडी पहले से याद था या आपको आता था, तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी ज़रूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ।